मैं डॉक्टर दीपा कौशिक, एसोसेट प्रोफेसर हिस्ट्री, राजके कन्या महाविद्याले, राजगर्चुरू अपने पिछले लेक्चर में मैंने आपसे राचीन भारत के एतिहासिक सुरोतों पर चर्चा की थी वो मेरा पार्ट वन था, आज हम उसे ही कंटिनुएशन में लेते वे उसके पार्ट दो पर चर्चा करें पहले लेक्चर में मैंने आपको एतिहासिक सुरोतों के साहित्तिक धार्मिक और समसामाई पक्ष के विशेपर में बताया था और आज अन्य जो उसके विदेशी आत्रियों के विवराण और सरवाधिक प्रमुक और सरवाधिक रिलाइबल सोर्च जो है पुरा तात्विक सुरोत उस पर चर्चा करेंगे चलिए पहले हम बात करते हैं विदेशी आत्री जो की समय समय पर भारत आए उन्होंने भारत के राजनेतिक, आर्थिक, भोगोलिक विशों में क्या लिखा उस पर क्या चर्चा करी वो कितने विश्वस्निय हैं इन बातों को हम अपने चर्चा में शामिर करते हैं तो अब हम थर्ड पॉइंट पर आते हैं विदेशी आत्रियों के विवरण पर ये विदेशी आत्रियों के जो विवरण और लेख हमें मिले हैं ये भी भारतिय इतिहास के निर्माण में काफी सायक हैं कुछ विदेशी आत्रियों ने संस्वरण के आधार पर कुछ ने अपने अनुभव के आधार पर कुछ ने राजाओं के दरवार में वो राजदूद बन कराए उनके आधार पर अपने विवरण लिखे और कुछ विदेशी आत्रियों ऐसे थे जो कि यहाँ आने के पश्चात लंबे समय तक यहां रहे यहां की इस्तितिक उन्हों ने अध्यन किया और अपने प्रत्यक्ष अनुभव के आधार पर उन्हों ने अपने अनुभव शेर कर दूए इन विदेशी आत्रियों के अनुभवों या संस्मर्णों और लेखों को हम बहुत जादे विश्वस निये नहीं मान सकते लेकिन और विशेशकर जो यूनानी लेखक थे उनमें काफी हमें अतिरंजिता या कल्पना का पुट दिखाई देता है वो हमारी संस्क्रति को सही से समझ भी नहीं सकते थे तो लेकिन फिर भी उनके जो उन्होंने लिखा वो इतिहास के निर्मान में कहीं न कहीं पर सहयक हैं आज सबसे पहले हम जिन यात्रियों की चर्चा करते हैं उनमें यूनानी लेखकों का हम सबसे पहले जिक्र करेंगे ये यूनानी लेखक जो भारत में आये उन्होंने अपने व्यक्तिकत ग्यान, अनुभव और अध्यन के आधार पर काफी कुछ लिखा लेकिन ये पूर्टा तत्थ्यों पर आधारित नहीं है सबसे पहले यहां पर हम यूनानी लेखकों में जिक्र करते हैं जो कि सिकंदर से पूर्ण भारत आये और उन्होंने यहां के विशह में लिखा उसमें स्काइलेक्स जो की इरान के समराठ दारा का यूनानी सैनिक था उसने सिंदु प्रदेश की इस्तिती पर लिखा हिकेटियस मिलेटस ये एक भूगोल वेत्ता था हेरोडोटस हेरोडोटस का ग्रंथ हिस्टॉरिका भी इतिहास के निर्माण की कुछ जानकारियां देता है और एक अन्य लेखक जो कि सिकंदर से पूर्व भारत में आया उनमें केटेसियस का नाम ब्यूल लेखनी है ये इरानी दर्वार में राजवैद्य थे और भारतियों वह इरानियों से इन्होंने तथ्यों का संग्रे किया लेकिन इनके जो अधिकांश लेख या इन्होंने जो लिखा वो अब अपने मूल रूप में प्राप्त नहीं है इसलिए इनके वो बहुत अधिक विश्वसनी नहीं है। सिकंदर के साथ भी बहुत से लेखक और विद्वान भारत आएं। इनमें नियारकस, एरिस्क्रोप्योलस, ओने, साइक्रिटस। इन सभी के भी मूल लेख अविलुप्थ हो गए हैं। लेकिन इनके पश्चात आने वाले लेखों ने इनके लेखों का अपने संस्मर्णों या लेखों में वर्णन किया है। तो इससे हमें उनकी जानकारी मिलती है। अब जैसे नियारकस की बात हम करते हैं तो यह सिकंदर के जहाजी बेड़े के सेनपती थे। इनके लेखों के अवशेश हमें आगे आने वाले समय में स्ट्रेबो वर एरियन के ग्रंतों में सुरक्षित या कुछ रूप में मिले हैं। एरिस्ट्रोब्यूलस जो थे उन्होंने युद्ध का इतिहास लिखा और यह सिकंदर के अभियान में साथ आये थे। इसी तरह ओने साइक्रिटस जो थे उन्होंने सिकंदर की जीवनी लिखी। अब इसके सिकंदर के पश्चात या सिकंदर के परावर्ती भी कुछ युनानी लेख का आये। उनके विशे में मैं आपको बताती हूँ और उनके लेख काफी मात्रा में हमें मिले भी हैं। इनमें सबसे महतुकूर नाम मेगस्थनीज का आता है। मेगस्थनीज चल्गुप्त मौरे के दरबार में युनानी नरेश सेल्यूकस के राजदूत के रूप में आये। उसकी कुछ चीजें अन्य लेक्कों के ग्रंथों में देखने को मिलती है। मेगस्थनीज के अलावा डिमेकस ये बिंदुसार के दरबार में युनानी राजदूत के रूप में आये। और इनका भी मूल ग्रंथ विलुक्त हो गया है। इस्ट्रेबो ये एक आलोशनात्मक इतिहासकार थे और इन्होंने ततकालीन, सामाजिक, राइनेतिक, धार्मिक वा आर्थिक अवस्थाओं का वर्णन किया है। पिलिनी इन्होंने प्राकृतिक इतिहास वा भारत का विब्रण दिया। एरियन इन्होंने सिकंदर का आक्मर नामक लेख लिखे। टॉलेमी ये एक रोमन लेखर थे और टॉलेमी ने भारत का भूगोल लिखा और उसमें हमें भारत की भूगोलिक और अन्य अवस्थाओं की महतुपून जानकारी दी। इसके अलावा पेरिप्लस ओफ एरिथ्रियन सी नामक एक अद्बुत ग्रंथ प्राप्त हुआ हैं जिसके लेखक के विशे में तो बहुत जानकारी नहीं हैं लेकिन उन्होंने भारत के भूगोल व्यापार आदी की अपने ग्रंथ में महतुपून जानकारी दी। ये तो बात हुई यूनानी लेकों इसके अलावा कुछ चीनी लेखक कुछ चीनी लेकों ने तो केवल लेक लिके और कुछ चीनी यात्री भारत आएं और भारत में रहकर उन्होंने यहाँ पर भारत की स्थिति का अध्यन किया भारत की ततकालीन विश्विद्यालियों में अध्यन किया बौदधर्म का अध्यन किया और तब यहां का इतिहास लिखा उनका जो द्वारा लिखा गया इतिहास है वह इनके comparison में युनानी लेकों के comparison में जाते विश्वसनिये माना जाता है। चीन में बौधधर्म के विस्तार वह चीनी यात्रियों के भारत आने और संस्क्रित साहित्य के अधिन के कारण इन यात्रियों का विशेश योगदान रहा इन में सबसे प्राचीन नाम जो हमें देखने को मिलता है वो सुमाचीन का मिलता है यिने चीनी इतियास का पिता में भी कह जाता है उनके द्वारा इसापूर प्रथम शताब्दी में लिखे गए ग्रंत में भारत संबंदी जानकारी का उलेख किया थे वे यात्री जो भारत आए उनमें फाहियान और वेंसांग का नाम उलेखनी है फाहियान ने अपना विब्रण दिया है उसमें हमें काफी एतिहासिक मेहतुपूर जानकारी मिलती है वे चंद्रगुप दुत्य के शासनकाल में भारत आए लगबग 14-15 वर्ष यहां रहे बौद धर्मों का उन्होंने धर्म ग्रंतों का उन्होंने अध्यन किया और तत कालीन भारत की धार्मिक वसामाजिक दिस्थिती का उप्योगी वर्णन भी किया इसी प्रकार वे इंसांग जो थे वो हर्ष कालीन भारत का प्रत्यक्ष दर्शी विवर्ण दिया उन्होंने और बौद धर्म के अध्यन हे वो यहां आये थे उनका यात्रव्रतांत जो है वो अत्यन मेहत्युपून है एक अन्य विदेशी यात्री का नाम आता है विली ये हुए इंसांग के मित्र थे और इन्होंने अपने मित्र की जीवनी लिखी है इसके अलावा इत्य सिंग ये सात्वी सदी के अंत्में भारत की यात्रा पर आये और इन्होंने नालंदा वो विक्रम शिला विश्विद्याले में अध्यन किया और अपने यात्रा व्रतांत को इन्होंने फिर लेखनी बद किया चीनी और यूनानी यात्रियों के अलावा एक दो तिब्बती लेकों का भी लेक मिलता है ये भी बौध धर्म के उपासक थे और इनमें लामा तारानात का नाम विशेश रूप से लेक निये हैं लेकिन इन्होंने कंग्यूर वो तंग्यूर नाम ग्रंत लिखे लेकिन एति जिहासिक द्रस्टी से इनके ग्रंत अधिक विश्वस्निय नहीं है। और अलमसूदी का नाम महतुकूण हैं अलमसूदी ने मरुजुल जहब नामक ग्रंत लिखा। ये भारतिय इतिहास की द्रस्टी से कुछ इनमें सहायक हैं लेकिन मुस्लिम यात्रियों में जो एक विशेश नाम उलेकनिये हैं वो अलवरूनी का नाम आता है। वे संस्क्रिट भाषा के भी जानकार थे और अलमरूनी ने तैकीक ए हिन्द नामक ग्रंत की रचना की, जिसमें उन्होंने ततकालीन भारत की विस्ट्रिज जानकारी दी और ये महमूद गजनभी के साथ भारत आये थे और यहां पर रहकर उन्होंने यहां के स्थिति का अध्यम किया इस प्रकार विदेशी यात्रियों के व्रतांत भी कम और अधिक मात्रा में भारतिय इतिहास की विभिने समस्याओं को सुल्जाने में सहयत हैं अब हम आते हैं सबसे महतुपून बिंदू जो है वो है प्राचीन भारत के इतिहास को जानने का वो है पुरातात्विक स्रोथ प्राचीन वाक के इतिहास सर्वाधिक विश्वस्निय स्रोत ना, के अभिले को इस्मार को, मूर्थी लेखों, मुद्रा, मोहर, गुहालेक, शिलालेक के रूप में प्राप्त होते है इन पुरातात्विक लोखों को भी हम पुरातात्विक स्रोतों को भी हम दो भागों में बाढ़ सकते हैं पहला प्रतिपादक के रूप में जैसे कि इसमें हम ले सकते हैं समुन्द्र गुप्त की प्रयाग प्रशस्ती और खारवेल का हाथी गुमफा अभिली और दूसरे होते हैं समर्थक के रूप में जैसे पतंजली का माभाश है क्योंकि इसमें जो वर्णन मिलता है उसमें कुष्यमित्र शुंग ने अशुमेग यग्य कराए और पुरातत्व भी इसका समर्थन करता है साहेक पुरातत्विक सामगरी को तीन भागों में बाढ़ सकते हैं जैसे अभिलेक अशुक के पूर काल में हमें केवल दो ही अभिलेक मिले हैं और अशुक के पश्चात हमें अभिलेक भी विभिन रूपों में मिले हैं अगर हम इस्तंभ लेक की बात करें तो इनकी परंपरा काफी प्राचीन है हडपा वो मोहन जोदाडों की सभ्यता से भी जात होता है कि यहां के निवासी भी इस्तंभों को इस्थापित करते थे प्रारम में जो इस्तंभ मिले हैं उन पर कुछ लिखा हुआ नहीं है लेकिन अशोक कालीन इस्तंभ काफी विवरणात्मक रूप में लिखे गए हैं और यह ऐसा लगता है कि जैसे पत्थर पर लिखी हुई कोई आत्म कथाव इसी तरह 1857 की क्रांती में शहीद हुए शहीदों की इस्म्रती में विजय इस्तंभ का निर्मान हुआ इसके अतरिक यूनानी हेलियो डोरस का इस्तंभ लेक, समंद्र गुप्त का प्रियाग इस्तंभ लेक, चंद्र गुप्त का महरौली इस्तंभ, इसकंद गुप्त का भीतरी गाउं इस्तंभ लेक और हिंदूों के वैशनाओ वग्गरुन इस्तंभ लेक भी उलेकनिये हैं इनसे हमें महतुकूम और विश्वस्निय जानकारी मिलती हैं शिलालेक जैसे की नाम से ही आपको पता है ये साधानता पहाड़ियों को काट कर बनाए जाते थे उन्हें समतल करके बनाए जाते थे अशोक के शिलालेकों के बाद पुष्यमित्रशुंग का अयोध्य अभिलेक, खारवेल का हाथी गुमफा वर रुद्र दमन का जूनागड अभिलेक विशेश रूप से उलेकनी हैं शिलालेकों के बाद अगर हम बात करें तो गुहालेक ये भी परवतिय शेत्रों में राजाओं वर संपन्न व्यक्तियों द्वारा भिक्षुओं वर साधुओं के तो गुहाओं में निर्मित किये जाते थे इनमें अशोक के बाराबर गुहालेक, दश्रत के नागारजुन, गुहालेक, नानागाट व कार्ले आदेस्थानों के गुहालेक विशेश रूप से उलेकनी हैं गुहा लेखों के साथ मूर्ति लेख जो है उनमें भी जैन बोध वब्राह्मन धर्माव लंबियों द्वारा बोध संख्या में ये बनाए गए और मूर्ति निर्मान के समय से इनका प्रारम माना जाता है विबिन मूर्तियों के शीष और अधो भाग और मन्दिरों की प्राचीरों पर भी कुछ लेक मिले हैं और इसके साथ साथ मृद भाणड जो मिट्टी के बड़तन खुदाई में मिले हैं उन पर भी विबिन चिन अंकित हैं जैसे सिन्धु लीपी के चिन वचितर जो अंकित ह वो हम देख तो सकते हैं लेकिन अभी तक हम उन्हें पढ़ने में सायक हमारे पुरातात्वित नहीं हुए इन पुरातात्विक स्रोतों में एक जो अन्य महत्रुपूंग स्रोत है वो है मुद्रा और मोहर ये प्राचीन काल में मुद्रा ममोहरे मिट्टी और धातु दोनों प सिंदु प्रदेश की मुद्राएं संग्रालों में आज भी देखने को मिलती हैं एशिया माइनर की खुदाई में बुगाज कोई के अभिलेकों में इंड्र वो वरुन आदी वैदिक देवताओं के नाम वो मिस्र में मिली मोरों में नरेशों के नाम मिलते हैं सांची, भरहुत, अमरावती आदी स्तूपों पर भी अनेक लेख हैं जो की एतिहासिक द्रस्टी से महतुपूर हैं इसके अलावा इसमारक तथा खंडर की वास्तुकला वर शिल्पकला भी पुरातात्विक स्रोत के महतुपूर पहलू हैं इसके साथ ही इन पुरातात्विक स्रोतों में मुद्राओं का भी विशेश महतुपूर इस्थान हैं मुद्रा जिस इस्थान पर हमें प्राप्त होती है एक तो उससे हमें यह पता चलता है कि ततकालीन राजा का जो शासन था वो कहां तक विस्तृत था या व्यापार कहां तक विस्तृत था साथ ही मुद्राओं से हमें नरेश या राजा विशेश की रुचियों का पता चलता है जैसे कि समंद्र गुप्त की कुछ मुद्राओं में उन्हें वीड़ा मजाते वे दिखाया जाता है जिससे कि ये पता चलता है कि वे संगीत के प्रेमी थे वहीं कुछ मुद्राओं पर अशुमेग पराक्रम लेग शाशक द्वारा अशुमेग यग्य किये जाने का ज्यान कराते हैं साथ ही सिक्के राज्य की धार्मिक वह आर्थिक इस्थिती को भी दर्शाते हैं जिस समय हमें स्वर्ण के या चान्दी के सिक्के मिले हैं उससे हमें ये पता चलता है कि उस समय उस राज्य में राज्य की आर्थिक इस्थिती जो थी वो काफी अधिक सुध्रड थी तो इस प्रकार हमने आज दो बातों पर चर्चा की जिसमें विदेशी यात्रियों के लेग और पुराता त्विक सोथ और इससे पहले पार्ट वे दो बातों पर हम चर्चा कर चुकें जिसमें की साहित्तिक और समसामाई भ्रंतों का हमने उलेग किया था तो अब इन चारों स्रोतों के आधार पर हम अगर जानना चाहें तो हमेरे पता चल सकता है कि भारतिय इतिहास में स्रोतों का अभाव नहीं है यह सबसे महत्वकून है और आज हमें आवशकता इस बात की है कि हम अपनी तारकिक बुद्धी का प्रयोग करके अनावशक विवरण को त्याग कर वास्त्विक तत्यों पर ध्यान देकर एक इतिहास का स्रजन करें वही अधिक उचित होगा और तभी हमें इतिहास की वास्त्विक इस्तिती की जानकारी मिल सकती है लेकिन इन सब चीजों को देखने के पश्चात एक तत्य हमारे सामने ये एक धार्ना हमारे सामने आती है कि जो लेखक ये कहते हैं कि प्राचीन भार्टियों में एतिहासिक मेधा का भाव था वे स्वतह ध्रामक प्रमाने हो जाती है आशा है कि मेरे इस व्याख्यान के माध्यम से आप इस टॉपिक को अच्छी तरह समझने में सफन हुए होगे